हेलो एब्रीवन वेलकम बैक टू मैं चैनल किप सिंपल लिव बेटर आज मैं अपनी इस वीडियो में शेयर करने जारी हूँ आलो और सोयावेन की लजीज सबजी यह सबजी इतनी लजीज बनती है कि इसे खा करके आपको लगेगा नहीं कि अपने नॉन्वेज नहीं खाया है यह बहुत ही ज़्यादा टेस्टी टेंपटिंग एंड माउथ वाटरिंग होती है जब ही आपका मन करें कुछ लजीज सबजी बनाने का तो आप इस रेसिपी को ट्राइ कर सकते हैं यह काफी टेस्टी होती है आप इस रेसिपी को कीप सिंपल लिव बेटर चैनल में देख रहे हैं इसलिए यह आफेस है कि रेसिपी काफी आसानी से बनेगी सिंपलिसिटी के साथ बनेगी और बहुत ही कम इंग्रिडेंट्स यूज की जाएंगे मैंने वीडियो को बहुत ही अच्छे से बताया है तो आई होप आपको वीडियो अच्छा लगेगा अगर अच्छा लगे तो प्लीज मेरी इस वीडियो को लाइक और शेयर करे और मेरे चैनल कीप सिंपल लिव बैटर को सबस्क्राइब करे सो विदाउट एनी डिले लेट्स केट स्टारड़ेड चलिए सुरू करते हैं सबसे पहले मैंने कराही को गरम कर लिया है urania क्रosth आजा जाए बस ज्यादा कुछ नहीं तोरी हीदेर स्ट्री करने पर यी क्रस्ट आ जाते हैं और हमारे जो न्यूट्रेवर हैं वह परफेक्ट़ी रोस्ट हो जाती है और तयार है अवे आगे की क्रवी की तएरी करते है सबसे पहले मैंने कराई को गरम कर लिया है उसके बाद मैंने मस्टर्ड वाइल डाला है तेन मैंने जो होल करम मसाले होते हैं उन्हें डाला है और सबी चीज़ों को अच्छे से क्रेकल होने दे अभी मैं स्प्रिंगल कर रही हूं हिंग डालने से यह जो सब्जी होती है उसका chopped onions onion मैंने डाल दिया है अच्छे से मिला लेना है flame जो है वो हमारी medium है इसके बाद मैं डाल रही हूँ garlic की crust वाली पेस्ट इसका टेस्ट इस सबजी में बहुत अच्छा आता है मैंने सिर्फ garlic को crust कर लिया था और उसे भी डाला है अच्छे से सभी चीजों को मिला ले इसके बाद हमें डालना है chopped tomatoes अच्छे से मिला लेना है सभी चीजों को सभी चीजे मैं finely chopped ही ले रही हूँ मैंने paste नहीं यूज किया है इसके बाद हमें डालना है salt to taste healthy powder coriander powder सभी मसालों को डाल करके medium flame पर सभी चीजों को अच्छे से मिला लेना है इसके बाद मैंने डाला है kasmiri red chili powder इससे जो है सबजी का color काफी अच्छा आता है मैंने डाल दिया है अच्छे से मिला लेना है सभी चीजों को मसालों को मैंने मिला लिया था तोमेटो जो हैं वो भी सौफ्ट हो जायें बस सभी चिजोगों को अच्छे से मिला देना है और पांच मिनट के लिए मीडियों फ्लेम पर कवर कर दे को आंदा है अफटर फाइप मिनिट्स अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं हमारा मसाला भी अच्छे से भून चुका है आप देख रहे हैं यह अल्मोस्ट पेस्ट बन चुके हैं मैंने डाला है वन टीस्पून गरम मसाला पॉडर तो अगर पानी डाल करके मीडियम फ्लेम पर इस तरह से आप डग देंगे जो चॉप्ट ओनियं की टिक्सर में आ जाते हैं तरफ रिवर के लिए मैंने स्प्रिंटल किया है कसूरी में थी कसूरी में स्प्रिंटल करने से सब्झी का जो फ्लेवर है वह बहुत यह अच्छा आता है कि अधिया तेंदल जाए अभि मैंने डाला है मार जो रूस्टे़ न्यूत्रियला जक्त थे आइने ज इस अधिया बडलिया को मसालों के साथ सकते साथ अच्छे से मिनला दिया इसके बाद मैंने पानी डाला है और पानी डालते ही कुछ तेरबाद सब्ची में बॉय्ल आ चुकी है पानी उतना डाले जितना टिक्स्चर आपको पसंद हो सबजी जो को मैंने अच्छे से मिला लिया है फ्लेम को हमें मेडियम कर देना है और दस मिनिट के लिए कवर कर देना है आफ्टर टैन मिनिट्स हमारी जुलजी आलू और सोया बीन की सबजी थी वो बन कर तेयार है यह मसालों का बहुत अच्छा डेम्टिंग से रेसिपी को आप ट्राइ कर सकते है जीरा राइस, प्लेन राइस, पराठा या प्लेन रोटी के साथ यह काफी अच्छी जाती है घी डालने के बाद फ्लेवर एब्जॉर्ब हो जाए इसलिए मैंने ढग दिया है मैंने फ्लेम को आफ कर दिया है पाँच मिनट के लिए मैंने ढगा था आफ्टर फाइब मिनट्स हमारी लजीज आलो सोया बीन की सबजी बन कर तयार है अब देख रहे हैं यह काफी टेंप्टिंग माउथ वाटरिंग लजीज दिख रही है अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज मेरे इस वीडियो को लाइब करें शेयर करें और मेरे चैनल कीप सिंपल लिफ बैटर को सब्सक्राइब करें thank you so much stay connected keep simple live better and stay happy and for more requests please try this recipe and share your comments hope you enjoyed the video thank you so much stay connected keep simple live better and stay happy अलाओग